पूरे देश में आज यानी 30 दिसंबर को राश्टिक किसान दिवस मनाया जा रहा है इस अफसर पर देश भर के किसानों के योगदान को लेकर कारिकरम आयोजित किये जाते हैं कहना ज़रूरी नहीं कि हम भोजन के बीना जीवित नहीं रह सकते और भोजन का अधिकांश हिस्सा हमें किसानों के उपजाय हुए अन, दलहन और फलसबजियों से मिलता है किसान खेतों में मेहनत करके जो उपजाते हैं उनहीं से हमारा पेड़ भरता है किसान ना हो तो हमारा अस्तित्व नहीं रह पाएगा अलग अलग देशों में किसान डिवस अलग अलग तारीखों पर मनाया जाता है जबकि अपने देश में हर साल 23 दिसंबर को किसान डिवस मनाया जाता है दरसल भारत के पाँचवे प्रधान मंतरी और किसानों के मसीहा चौदरी चरण सिंग की जहनती के मौके पर हर साल ये खास दिन मनाया जाता है 23 दिसम्बर 1902 को भारत के पांचवे प्रधान मंत्री चौदरी चरण सिंग का जन्म हुआ था चौदरी चरण सिंग को किसानों के सबसे बड़े मसीहा के तौर पर भी जाना जाता है साल 2001 में चौधरी चरण सिंग के सम्मान में हर साल 23 दिसंबर को किसान दिवस मनाने का फैसला किया गया था चौधरी चरण सिंग को भारती किसानों की स्थिती में सुधार लाने का श्रे दिया जाता है खुद किसान परिवार से होने के कारण वे किसानों की समस्या और स्थीती से अच्छी तरह वाकिफ होते थे इसलिए उन्होंने किसानों के लिए कई सुधार कारे किये थे किसान हर देश की प्रगती में विशेश सायक होते हैं एक किसान ही है जिसके बल पर देश अपने खाद्यानों की खुशाली को समरिद कर सकता है देश में राष्टपिता गांदी जी ने भी किसानों को ही देश का सर्ताज माना था लेकिन देश की आजादी के बाद ऐसे नेता कम ही देखने में आए जिन्होंने किसानों के विकास के लिए निश्पश्क रूप से काम किया ऐसे नेताओं में सबसे अगरणी थे देश के पूर्व प्रधान मंत्री चौदरी चरंसिंग पूर्फ परधान मंत्री चौधरी चरन सिंग को किसानों के अभूत पुर्व विकास के लिए याद किया जाता है चौदी चरन सिंग की नीती किसानों वे गरीबों को उपर उठाने की थी उन्होंने हमेशा ये साबित करने की कोशिश की कि बगेर किसानों को खुशाल किये देश वे प्रदेश का विकास नहीं हो सकता चौदी चरण सिंग ने किसानों की खुशाली के लिए खेती पर बल दिया था किसानों को उपज का उचित दाम मिल सके इसके लिए भी वे गंबीर थे उनका कहना था कि भारत का संपून विकास तबी होगा जब किसान, मजदूर, गरीब सभी खुशाल होंगे इस दिवस को मनाने के बीचे एक और उद्देश्चे ये भी है कि ये किर्शी छेतर की नवीनतम सीखों के साथ समाज के किसानों को सशक्त बनाने का विचार देता है किसान दिवस समारो लोगों को किसानों के सामने आने वाले विभिन मुद्दों के बार में सिक्षित करने का काम करता है किसानों का देश की प्रगती में बड़ा योगदान होता है इसलिए हमें किसानों को सम्मान देना चाहिए केंद्र और राज्यो की सरकारें किसानों के लिए कई तरह की योजनाया चलाती है इस विशेष दिवस का उद्देश्य ही यही है कि किसानों के योगदान को सराहर जाए देश में इस अफसर पर किसान जागरपता से लेकर कई तरह के काले करम होते है झाल झाल